नमस्कार, Money9 के वीकेंड स्पेशल शो कंपनी नामा में मैं संदीप ग्रोवर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस शो में हम आपको बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी बड़ी खबरों की जानकारी देते हैं। साथ ही हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए हम आपको कॉर्पोरेट्स की विवादों से जुड़ी खबरों से भी रूबरू करवाते हैं। तो फिर देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं इस हफ्ते की खबरों का सफर। पहले बात करते हैं कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी सुर्खियों की। आपको ले चलते हैं पहली खबर की तरफ। मार्केट कैप के लिहाज से देश की सबसे बड़ी कंपनी Reliance Industries यानी RIL की धर्मा प्रोडक्शन में हिस्सेदारी खरीदने के लिए करण जौहर के साथ बातचीत चल रही है। आपको बता दें कि RIL के पास पहले से ही Jio studios, Viacom 18 studios, Colosseum media और बालाजी टेलीफिल्म्स में भी हिस्सेदारी है और इस डील के जरिए कंपनी की भारत की कंटेंट प्रोडक्शन इंडस्ट्री में पकड़ मजबूत होगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक बढ़ते प्रोडक्शन खर्च और ग्राहकों की ओटीटी प्लेटफॉर्म की ओर रुचि बढ़ने के चलते करण जौहर काफी समय से धर्मा प्रोडक्शन में अपनी हिस्सेदारी बेचना चाह रहे हैं, पर हर बार वैल्यूएशन को लेकर मतभेद के चलते सौदा पूरा नहीं हो पाया। खबर के चलते 14 अक्टूबर को RIL के शेयर में मामूली बढ़त के साथ दो हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये पचास पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति हुई। 16 अक्टूबर की शाम को RIL ने वन is to one bonus देने के लिए 28 अक्टूबर रिकॉर्ड डेट तय कर दी, यानी कि निवेशकों को दिवाली से पहले बोनस शेयर मिल जाएंगे। इस तरह कंपनी के करीब 35 लाख शेयरधारकों को फ्री शेयर मिलेंगे, जिनमें चौंतीस लाख तिरानवे हजार पब्लिक शेयर होल्डर शामिल हैं। आपको बता दें कि 29 अगस्त को यानी करीब डेढ़ महीने पहले एजीएम से पहले कंपनी ने वन is to one bonus का ऐलान किया था, जिसे 5 सितंबर को कंपनी के बोर्ड ने भी मंजूरी दे दी थी। 1978 में लिस्टिंग के बाद कुल 6 बार बोनस की घोषणा हो चुकी है। इससे पहले 1980, 1983, 1997, 2009 और 2017 में कंपनी ने बोनस दिया था। 17 अक्टूबर को कमजोर बाजार के बावजूद RIL का शेयर 1% तक उछल गया था और कारोबार का अंत करीब एक चौथाई परसेंट की बढ़त के साथ सत्ताईस सौ तेरह रुपये तीस पैसे पर हुआ। 17 अक्टूबर की शाम को खबर थी कि मदर केयर पीएलसी और रिलायंस ब्रांड्स होल्डिंग यूके ने दक्षिण एशिया के लिए स्ट्रेटेजिक जॉइंट वेंचर की घोषणा की है। इस जेवी के पास मदर केयर ब्रांड के साथ साथ इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, भूटान और बांग्लादेश रीजन में आईपी एसेट्स की ओनरशिप होगी। 18 अक्टूबर को RIL के शेयर में दो हज़ार छह सौ बयासी रुपये पैंसठ पैसे का लो लगाने के बाद करीब एक चौथाई परसेंट की बढ़त के साथ दो हज़ार सात सौ सत्रह रुपये पर कारोबार का अंत हुआ। अगली खबर, Indo Count Industries ने नॉर्थ अमेरिका की कंपनी मॉडर्न होम टेक्सटाइल्स को 1.17 करोड़ डॉलर या 100 करोड़ रुपए की रकम में खरीद लिया है। ये सौदा कंपनी की सब्सिडरी इंडो काउंट ग्लोबल यानी आईसीजी की ओर से किया गया है। फिलहाल आईसीजी की सालाना एक करोड़ तीस लाख तक पिलो उत्पादन की क्षमता है और इस अधिग्रहण के जरिए कंपनी की सालाना 80 लाख पिलो उत्पादन से क्षमता बढ़ेगी, यानी कि कंपनी के यूटिलिटी बेडिंग सेगमेंट में विस्तार होगा। इससे पहले पिछले महीने ही कंपनी ने पिलो और क्विल्ट मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी अमेरिकी कंपनी फ्लूविटेक्स यूएसए की मेजॉरिटी हिस्सेदारी खरीदी थी। इस कंपनी की 50 लाख पिलोस और 15 लाख क्विल्ट्स उत्पादन की क्षमता है। इन दोनों अधिग्रहण के जरिए कंपनी की यूएसए में एक करोड़ तीस लाख पिलोस और सालाना 15 लाख क्विल्ट्स की अतिरिक्त उत्पादन क्षमता होगी। 14 अक्टूबर को इंडोकाउंट के शेयर में तीन सौ छिहत्तर रुपये पचानवे पैसे का हाई लगाने के बाद करीब आधा परसेंट की गिरावट के साथ तीन सौ उनसठ रुपये पैंसठ पैसे पर कारोबारी सत्र की क्लोजिंग हुई। अगली खबर, बीते वीकेंड पर पीएसयू डिफेंस कंपनी HAL को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से महारत्न कंपनी का दर्जा मिल गया है। डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस यानी डीपीई ने HAL के दर्जे में अपग्रेड के बारे में Social Media प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने आधिकारिक अकाउंट के जरिए जानकारी दी। महारत्न का दर्जा पाने वाली HAL चौदहवीं सरकारी कंपनी बन गई है। महारत्न का दर्जा मिलने से कंपनी के बोर्ड को निवेश से जुड़े फैसले लेने में ज़्यादा स्वतंत्रता मिलेगी, यानी कि नई खरीद और विस्तार से जुड़े फैसलों के लिए कंपनी के बोर्ड को सरकार से मंजूरी नहीं लेनी होगी। HAL का बोर्ड अब किसी सिंगल प्रोजेक्ट में 5000 करोड़ रुपए या अपने नेटवर्थ का 15% तक निवेश बिना सरकार की मंजूरी से कर सकता है। महारत्न कंपनी का दर्जा मिलने की खबर से 14 अक्टूबर को HAL के शेयर में चार हज़ार पाँच सौ चवालीस रुपये अस्सी पैसे का हाई बनाने के बाद करीब सवा एक परसेंट की बढ़त के साथ चार हज़ार चार सौ छियानवे रुपये दस पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। अगली खबर, Adani Group की कंपनी Adani एनर्जी ने कीनिया इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन कंपनी यानी केट्रैको के साथ छह हज़ार एक सौ नवासी करोड़ रुपए की डील की है। इस डील के जरिए Adani एनर्जी कीनिया में इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन लाइंस और सबस्टेशन का को डेवलप, फाइनेंस, कंस्ट्रक्ट, ऑपरेट और मेंटेन करेगी। कीनिया में लोगों को फिलहाल लंबे पावर कट झेलने पड़ते हैं और Adani एनर्जी को दिए प्रोजेक्ट के जरिए इस देश की रेगुलर पावर सप्लाई सुनिश्चित करने के लिए अपने पावर ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार की योजना है। 14 अक्टूबर को Adani एनर्जी के शेयर में एक हज़ार चौदह रुपये अस्सी पैसे का हाई बनाने के बाद करीब आधा परसेंट की बढ़त के साथ नौ सौ बयासी रुपये पर कारोबारी सत्र की क्लोजिंग देखने को मिली। 16 अक्टूबर को खबर थी कि 15 अक्टूबर की शाम को Adani एंटरप्राइजेस का क्यूआईपी इशू बंद हो गया है, जो कि 9 अक्टूबर को खुला था। इस इशू के जरिए कंपनी ने 4,200 करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। गौर करने वाली बात यह है कि इस क्यूआईपी इशू में क्वांट म्यूचुअल फंड सबसे बड़े निवेशक के रूप में सामने आया है। क्वांट म्यूचुअल फंड को करीब 2000 करोड़ रुपए यानी लगभग आधे शेयर जारी किए गए हैं। 16 अक्टूबर को Adani एंटरप्राइजेस के शेयर में तीन हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे का हाई लगाने के बाद करीब एक परसेंट की कमजोरी के साथ तीन हज़ार अठहत्तर रुपये पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, सरकारी टेलीकॉम कंपनी MTNL को लेकर मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर थी कि सरकार इस कंपनी के बेल आउट पैकेज लाने के ऊपर विचार कर रही है। दरअसल सरकार नहीं चाहती कि एनसीएलटी रूट के जरिए किसी सरकारी कंपनी के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू की जाए। MTNL के ऊपर बैंकों का इकतीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज बकाया है। ये कंपनी बैंकों की पेमेंट पर डिफॉल्ट कर रही है, जिस वजह से इस कंपनी के लोन अकाउंट को एक के बाद एक बैंकों की ओर से एनपीए श्रेणी में डाला जा रहा है। चौदह अक्टूबर को MTNL के शेयर में करीब पाँच परसेंट की मजबूती के साथ तिरपन रुपये इकतालीस पैसे पर कारोबारी सत्र की क्लोजिंग हुई। हालांकि दिन के दौरान शेयर पचपन रुपये चालीस पैसे तक भी उछल गया था।
अगली खबर, सोमवार 14 अक्टूबर को Transformers & Rectifiers India के करीब 27 लाख शेयरों या 1.8 परसेंट हिस्से की ब्लॉक डील हुई। सात सौ अस्सी रुपये प्रति शेयर के भाव पर हुए सौदे की वैल्यू 211 करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील में कंपनी के प्रमोटर जितेंद्र मामोत्रा ने सात सौ अस्सी रुपये तीस पैसे के भाव पर 27 लाख शेयरों की बिकवाली की है। वहीं New York state teachers retirement fund ने तेरह लाख साठ हजार शेयर और स्टैलियन एसेट ने चार लाख शेयर खरीदे हैं। वहीं खरीदारों में सोसाइटी जनरल का नाम भी निकलकर सामने आया है। ब्लॉक डील के बाद 14 अक्टूबर को Transformers & Rectifiers India के शेयर में पाँच परसेंट के ऊपरी सर्किट पर आठ सौ उन्नीस रुपये तीस पैसे के स्तर पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, सोमवार 14 अक्टूबर को Trent के 10.4 लाख शेयरों या 0.3 परसेंट हिस्से की ब्लॉक डील हुई। आठ हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये प्रति शेयर के भाव पर हुए सौदे की वैल्यू आठ सौ छियालीस पॉइंट एक करोड़ रुपए आंकी गई है। Trent के शेयर ने आठ हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपए की रिकॉर्ड ऊंचाई को छुआ और कंपनी का मार्केट कैप बढ़कर दो लाख तिरानवे हजार करोड़ रुपए हो गया, जो कि देश की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी डीमार्ट के दो लाख बहत्तर हजार करोड़ रुपए से ज्यादा है। यानी कि मार्केट कैप के लिहाज से Trent देश की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी बन गई है। पर कारोबारी सत्र के अंत पर Trent के शेयर में करीब आधा परसेंट की गिरावट के साथ आठ हजार दो सौ रुपए के स्तर पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, मंगलवार 15 अक्टूबर को गरुड़ा कंस्ट्रक्शन के IPO की लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग अच्छी रही। एनएसई पर गरुड़ा कंस्ट्रक्शन का शेयर एक सौ पाँच रुपए के भाव पर लिस्ट हुआ, यानी कि इशू प्राइस से साढ़े दस परसेंट प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई, क्योंकि इस IPO का इशू प्राइस पचानवे रुपए प्रति शेयर था। इस IPO से इस IPO को निवेशकों से ठीक ठाक रिस्पांस मिला था। आपको बता दें कि IPO कुल साढ़े सात गुना के आसपास भरा था, जिसके जरिए इस कंपनी ने दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। कारोबार के अंत पर शेयर एक सौ पाँच रुपए पर ओपनिंग प्राइस के मुकाबले सपाट, लेकिन पचानवे रुपए के इशू प्राइस से साढ़े दस परसेंट के प्रीमियम के साथ बंद हुआ और दिन के दौरान शेयर ने एक सौ बीस रुपये निन्यानवे पैसे का हाई भी टच किया था। अगली खबर, रेलवे की ऑनलाइन टिकटिंग और केटरिंग के कारोबार से जुड़ी सरकारी कंपनी IRCTC ने आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में रेल नीर के कमर्शियल उत्पादन की शुरुआत कर दी है। इस नई यूनिट की बहत्तर हजार लीटर प्रतिदिन की क्षमता होगी। इस नए प्लांट के शुरू होने से रेल नीर की कुल उत्पादन क्षमता बढ़कर अठारह लाख चालीस हजार लीटर प्रतिदिन हो गई है। एक अप्रैल 2021 तक कंपनी की चौदह रेल नीर यूनिट्स के जरिए चौदह लाख आठ हजार लीटर प्रतिदिन की उत्पादन क्षमता थी। 2022 तक छह नए प्लांट्स लगाकर कंपनी की अपनी क्षमता बढ़ाकर 18.4 लाख लीटर प्रतिदिन करने की योजना थी, जो अब 2024 में आकर पूरी हो गई है। 15 अक्टूबर को IRCTC के शेयर में आठ सौ निन्यानवे रुपये का इंटरडे हाई लगाने के बाद करीब सवा एक परसेंट की मजबूती के साथ आठ सौ पचानवे रुपये पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। सत्रह अक्टूबर को खबर थी कि इंडियन रेलवेज ने ट्रेन की टिकटों के लिए एडवांस रिजर्वेशन पीरियड का समय 120 दिन से घटाकर 60 दिन कर दिया है। नए नियम 1 नवंबर 2024 से लागू होंगे। हालांकि इससे पहले से बुक टिकटों पर इसका कोई असर नहीं होगा। इस, इस पर IRCTC ने सफाई जारी कर कहा कि इससे ना ही ट्रेनों की संख्या, ना ही कंपनी की कन्वीनियंस फीस और ना ही सुविधा शुल्क पर और रेवेन्यू पर किसी तरह का असर देखने को मिलेगा। पर 17 अक्टूबर को IRCTC के शेयर में आठ सौ तिरानवे रुपये का इंटरडे हाई छूने के बाद करीब ढाई परसेंट की गिरावट के साथ आठ सौ सत्तर रुपये नब्बे पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, online food delivery platform Zomato का शेयर इस हफ्ते तीन खबरों के चलते फोकस में रहा। पहली ये कि Zomato एक्सट्रीम एक नए अवतार में वापस आ रही है। जुलाई में सस्पेंड की गई इस सेवा को कंपनी तीसरी बार लॉन्च करने जा रही है। अपने फूड डिलीवरी राइडर नेटवर्क के जरिए शहर के अंदर 10 किलो तक के लॉजिस्टिक सॉल्यूशंस मुहैया कराने वाली इस सेवा को अब कंपनी की कोर फूड डिलीवरी स्ट्रेंथ पर फोकस किया जाएगा। दूसरी खबर ये थी कि Zomato की क्विक कॉमर्स कारोबार से जुड़ी कंपनी ब्लिंकिट ने अपने टॉप लेवल कर्मचारियों के नोटिस पीरियड में बदलाव किया है। पहले के जीरो के मुकाबले अब टॉप लेवल कर्मचारियों के लिए दो महीने का नोटिस पीरियड तय किया गया है। क्विक कॉमर्स मार्केट में बढ़ते कंपटीशन के मद्देनजर कंपनी की ओर से यह फैसला लिया गया है। पंद्रह अक्टूबर को Zomato के शेयर में दो सौ तिरासी रुपये का इंटरडे हाई छूने के बाद करीब एक चौथाई परसेंट की गिरावट के साथ दो सौ उनासी रुपये पचपन पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। तीसरी खबर गुरुवार की शाम को आई, जिसके मुताबिक 22 अक्टूबर को कंपनी की बोर्ड बैठक होगी, जिसमें क्यूआईपी के जरिए रकम जुटाने के ऊपर विचार किया जाएगा। गौरतलब है कि पूंजी जुटाने को लेकर ऐसे समय पर विचार किया जाएगा जब कंपनी के पास पहले से ही करीब दस हजार करोड़ रुपए की नकदी मौजूद है। अब इस बात को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या कंपनी इस रकम का इस्तेमाल विस्तार के लिए करेगी या फिर किसी अधिग्रहण के लिए। 18 अक्टूबर को Zomato के शेयर में दो सौ पचपन रुपये पच्चीस पैसे का लो लगाने के बाद चार परसेंट से ज्यादा की कमजोरी के साथ दो सौ उनसठ रुपये बीस पैसे पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। अगली खबर, देश की दूसरी सबसे बड़ी telecom company Bharti Airtel 5G network के विस्तार के लिए तेजी से आगे बढ़ रही है। दरअसल स्वीडन की टेलीकॉम गियर बनाने वाली कंपनी एरिक्सन को Bharti Airtel से 5G इक्विपमेंट सप्लाई करने के लिए मल्टी बिलियन डॉलर का ऑर्डर हाथ लगा है। गौरतलब है कि पिछले महीने एक और टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea ने भी तीन कंपनियों को 3.6 अरब डॉलर का 5G इक्विपमेंट ऑर्डर दिया था और इन तीन कंपनियों में नोकिया और सैमसंग के अलावा एरिक्सन का नाम भी शामिल था। 15 अक्टूबर को Bharti Airtel के शेयर में सोलह सौ निन्यानवे रुपये पचानवे पैसे का लो लगाने के बाद करीब डेढ़ परसेंट की मजबूती के साथ सत्रह सौ अट्ठारह रुपये पर कारोबारी सत्र की क्लोजिंग देखने को मिली।
अगली खबर, Tata Group अपनी budget airline Air India Express की सेवाओं का विस्तार करके इकोनॉमी क्लास में IndiGo को टक्कर दे सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक एयर इंडिया एक्सप्रेस में एयर इंडिया और विस्तारा के उन विमानों को ट्रांसफर किया जाएगा जिनमें पूरी तरह से इकोनॉमी क्लास की सीटिंग है। पहले चरण में एयर इंडिया के 17 एयरबस ए थ्री ट्वेंटी विमानों को ट्रांसफर किया जा सकता है। इसके बाद विस्तारा के एयर इंडिया में विलय के बाद उसके भी 10 एयरबस ए थ्री ट्वेंटी विमानों का विलय किए जाने की योजना है। विमानों का ये ट्रांसफर अगले साल के मध्य तक पूरा होने का अनुमान है। Tata Group से टक्कर मिलने की खबर के बाद 15 अक्टूबर को IndiGo के शेयर में 4,701 रुपए का लो लगाने के बाद करीब डेढ़ परसेंट की मजबूती के साथ चार हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपए पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, सोमवार 14 अक्टूबर को बाजार बंद होने के बाद खबर आई कि आरपी संजीव गोयनका ग्रुप की कंपनी CESC ने देशराज सोलर एनर्जी का अधिग्रहण करने के लिए शेयर परचेस एग्रीमेंट यानी एसपीए साइन किया है। यह अधिग्रहण CESC की subsidiary company Purva green power की ओर से किया जा रहा है, जो कि अगले दो दिन में पूरा होगा। आपको बता दें कि देशराज सोलर एनर्जी फिलहाल 300 मेगावाट का solar PV power plant develop करने का कामकाज कर रही है। इस अधिग्रहण के जरिए CESC की अपनी रिन्यूएबल एनर्जी कारोबार के विस्तार की मंशा है। 15 अक्टूबर को CESC के शेयर में करीब साढ़े चार परसेंट की मजबूती के साथ एक सौ छियानवे रुपये पर दिन के उच्चतम स्तर पर जाकर क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, मंगलवार 15 अक्टूबर की शाम को सरकार ने कोचिन शिपयार्ड के ऑफर फॉर सेल यानी ओएफएस की घोषणा की। 16 से 17 अक्टूबर को खुलने वाले इस ओएफएस के जरिए सरकार की ढाई फीसदी हिस्सा बेचने की योजना है, जिसमें ढाई फीसदी अतिरिक्त हिस्सेदारी बेचने का भी विकल्प होगा। सरकार को इस ओएफएस से करीब 2150 करोड़ रुपए की रकम मिलेगी। इस ओएफएस का फ्लोर प्राइस 1540 रुपए प्रति शेयर तय किया गया था, जो कि मंगलवार 15 अक्टूबर की क्लोजिंग से करीब 8 परसेंट के डिस्काउंट पर था। बुधवार 16 अक्टूबर को संस्थागत निवेशकों के हिस्से को दो गुना से ज्यादा बोलियां मिली, जिसके बाद सरकार ने ढाई परसेंट अतिरिक्त हिस्सेदारी बेचने का विकल्प चुन लिया। 16 अक्टूबर को कोचिन शिपयार्ड के शेयर में 5 परसेंट के लोअर सर्किट पर पंद्रह सौ अठासी रुपये पैंतीस पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। हालांकि एक समय शेयर सोलह सौ अड़तालीस रुपये नब्बे पैसे तक भी उछल गया था। 17 अक्टूबर को रिटेल निवेशकों के लिए खुले हिस्से को 1.78 गुना ज्यादा बोलियां मिली। 17 अक्टूबर को जब ये खबर आई तो कोचिन शिपयार्ड के शेयर में करीब 2 परसेंट की कमजोरी के साथ एक हजार पाँच सौ उनसठ रुपये चालीस पैसे पर कारोबारी सत्र की समाप्ति देखने को मिली। अगली खबर, भारत में न्यूज चैनल्स का सबसे बड़ा बुके ऑपरेट करने वाली कंपनी TV18 और मनी कंट्रोल को ऑपरेट करने वाली कंपनी ई एटीन डॉट कॉम यानी ई एटीन का अपनी पेरेंट कंपनी Network18 के साथ 3 अक्टूबर से मर्जर लागू हो गया है और बुधवार 16 अक्टूबर इस मर्जर की रिकॉर्ड डेट तय की गई थी, इसलिए 15 अक्टूबर को TV18 के शेयर में आखिरी दिन कारोबार देखने को मिला। इस मर्जर के मुताबिक TV18 के शेयरधारकों को अपने एक शेयरों के बदले में Network18 के 100 शेयर मिलेंगे। वहीं E18 के एक शेयर के बदले में Network18 के 19 शेयर जारी होंगे। इस मर्जर के बाद Network18 देश की सबसे बड़ी इंटीग्रेटेड न्यूज मीडिया एंटिटी के रूप में सामने आएगी, जिससे कंपनी को विस्तार करने और पूंजी जुटाने में मदद मिलेगी। 16 अक्टूबर को Network18 के शेयर में चौरासी रुपये सैंतालीस पैसे का लो लगाने के बाद दो परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ पिचासी रुपये इकतीस पैसे पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea के लिए इस हफ्ते दो पॉजिटिव खबरें आई। पहली ये कि कंपनी की याचिका के बाद टेलीकॉम विभाग यानी डीओटी अब कंपनी को बैंक गारंटी जमा करने से छूट देने के मामले पर विचार करने को तैयार हो गया है। आने वाले कुछ महीने में कंपनी को 24,700 करोड़ रुपए की बैंक गारंटी जमा करनी है। दूसरी खबर यह है कि Vodafone Idea की दिसंबर में 5G सेवाएं रोल आउट करने की योजना है। मार्च 2025 तक कंपनी की अपनी 5G सेवाओं को देश के 17 इंपॉर्टेंट सर्कल्स में लॉन्च करने की मंशा है। पर दोनों पॉजिटिव खबरों के बावजूद 17 अक्टूबर को Vodafone Idea के शेयर में नौ रुपये उनचालीस पैसे का हाई लगाने के बाद ढाई परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ नौ रुपये पाँच पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, Sudarshan Chemical ने Heubach कलरेंट्स के 26 परसेंट हिस्से के लिए ओपन ऑफर लॉन्च किया है। ये ओपन ऑफर पाँच सौ अठहत्तर रुपये ग्यारह पैसे प्रति शेयर के भाव पर लॉन्च किया गया है। कंपनी नामा के एपिसोड नंबर 142 में हमने आपको बताया था कि जर्मनी की पिगमेंट बनाने वाली कंपनी ह्यूबैक को खरीदने की दौड़ में Sudarshan Chemical भी शामिल हो गई है। ऊंचे कर्ज के बोझ के तले दबी Sudarshan Chemical की प्रतिद्वंदी कंपनी ह्यूबैक ने 23 अप्रैल 2024 को दिवालिया होने की याचिका दी थी। रिपोर्ट के मुताबिक ह्यूबैक की भारत में listed company Heubach Colorants India के लिए ओपन ऑफर भी आ सकता है, क्योंकि डील होने पर Heubach Colorants India की ओनरशिप में बदलाव आ जाएगा। और पिछले हफ्ते कंपनी ने 1180 करोड़ रुपए की रकम में यह अधिग्रहण कर भी लिया है। 17 अक्टूबर को Sudarshan Chemical के शेयर में एक हजार अट्ठावन रुपए का लो टच करने के बाद दो परसेंट से ज्यादा की गिरावट के साथ एक हजार उनासी रुपये पचानवे पैसे पर और Heubach Colorants India के शेयर में करीब एक परसेंट की गिरावट के साथ पाँच सौ पैंतालीस रुपये पचास पैसे पर कारोबार का अंत हुआ। अगली खबर, Bikaji Foods इंटरनेशनल ने अपनी subsidiary company Bikaji Foods retail के जरिए हेजलनट फैक्ट्री फूड प्रोडक्ट्स की तिरपन परसेंट हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है। इस हिस्सेदारी के लिए कंपनी की ओर से 131 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। ये निवेश अगले दो सालों में चरणों में पूरा किया जाएगा। आपको बता दें कि हेजलनट लखनऊ का cafe cum artisanal sweets brand है और इस अधिग्रहण के जरिए बीकाजी की हाउस ऑफ ब्रांड स्थापित करने की योजना है ताकि अलग अलग टेस्ट वाले ग्राहकों को केटर किया जा सके। 17 अक्टूबर को Bikaji Foods के शेयर में आठ सौ पचानवे रुपये पाँच पैसे का लो लगाने के बाद कमजोर बाजार में भी करीब एक चौथाई परसेंट की बढ़त के साथ नौ सौ ग्यारह रुपये पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। अगली खबर, बाबा कल्याणी ग्रुप की कंपनी Bharat Forge ने एएएम इंडिया मैन्युफैक्चरिंग कॉर्पोरेशन यानी एएएमआईएम सीपीएल को 544 करोड़ रुपए में खरीदने की घोषणा की है। आपको बता दें कि एएएमआईएम सीपीएल यूएस के ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स सेक्टर्स में ऑपरेट करने वाली company American Axle and Manufacturing Holdings यानी एएएम की सब्सिडरी कंपनी है। इस अधिग्रहण के जरिए Bharat Forge को कमर्शियल व्हीकल्स के लिए देश भर में एक्सेल मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस के विस्तार में मदद मिलेगी। 18 अक्टूबर को Bharat Forge के शेयर ने चौदह सौ चौवन रुपये अस्सी पैसे का लो लगाने के बाद करीब एक चौथाई परसेंट की बढ़त के साथ चौदह सौ तिहत्तर रुपये पचास पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। चलिए अब रुक करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है। चलते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन द रडार की तरफ और आपको ले चलते हैं पहली खबर की तरफ। Spicejet के लिए यह हफ्ता खबरों के हिसाब से मिला जुला रहा। बुरी खबर यह थी कि Spicejet के एक लेसर एविएटर एमएल 29641 ने कंपनी के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया से जुड़ी फ्रेश अर्जी दाखिल कर दी है। कंपनी की ओर से अट्ठावन करोड़ रुपए के रेंटल बकाये के चलते ये अर्जी दाखिल की गई है। ये मामला 16 जून 2017 को लीज पर लिए गए बोइंग 737 विमान से जुड़ा है। साथ ही खबर यह भी थी कि कंपनी ने अपने दो और lessors Air Castle Ireland designated activity company और Wilmington Trust SP Services Dublin के साथ 2.34 करोड़ डॉलर बकाये से जुड़ा विवाद सुलझा लिया है। ये विवाद महज 50 लाख डॉलर की रकम में सुलझाया गया है। इसके अलावा राहत वाली खबर यह भी थी कि एविएशन रेगुलेटर डीजीसीए ने Spicejet को अतिरिक्त निगरानी वाली श्रेणी से हटा लिया है। खामियों को दूर करने के लिए कंपनी की तरफ से हाल में उठाए गए कदमों और मैनेजमेंट की तरफ से कंपनी में फंडिंग बढ़ाए जाने के बाद डीजीसीए ने ये राहत दी है। डीजीसीए ने फाइनेंशियल और ऑपरेशनल चिंताओं के चलते 13 सितंबर को कंपनी को अतिरिक्त निगरानी की श्रेणी में डाला था। 15 अक्टूबर को Spicejet के शेयर में अड़सठ रुपए का हाई बनाने के बाद एक परसेंट से ज्यादा की बढ़त के साथ छियासठ रुपए सैंतालीस पैसे पर कारोबारी सत्र की समाप्ति देखने को मिली। दूसरी खबर, दवा बनाने वाली कंपनी Divi's Lab के लिए इस हफ्ते एक बुरी खबर आई। असल में यूएस की कोर्ट ने नोवर्टिस की एंट्रेस्टो नाम की दवा से जुड़ी अर्जी को खारिज कर दिया है। एंट्रेस्टो नाम की दवा का इस्तेमाल हार्ट फेल होने की स्थिति में किया जाता है और एमएसएन फार्मास्यूटिकल्स की ओर से इस दवा के जेनरिक वर्जन को यूएसएफडीए की ओर से दी गई मंजूरी के फैसले को नोवर्टिस ने यूएस की कोर्ट में चुनौती दी थी, जिसे अब खारिज कर दिया गया है। एंट्रेस्टो नाम की इस दवा के लिए नोवर्टिस को Divi's Lab ही सप्लाई कर रही थी। इस खबर के आने के बाद 15 अक्टूबर को Divi's Lab के शेयर में छह हजार बीस रुपये पैंतीस पैसे तक लुढ़कने के बाद करीब पौने दो परसेंट की कमजोरी के साथ छह हजार एक सौ तीन रुपये पचासी पैसे पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, IGL और MGL जैसी सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के लिए इस हफ्ते एक चौंकाने वाली खबर सामने आई। दरअसल GAIL इन कंपनियों के लिए एडमिनिस्ट्रेड प्राइस मैकेनिज्म यानी एपीएम गैस का एलोकेशन बहत्तर परसेंट से घटाकर करीब 50 परसेंट कर चुकी है। 16 अक्टूबर से IGL की सप्लाई में 21 परसेंट और MGL की सप्लाई में 20 परसेंट कटौती की गई है। आपको बता दें कि आवंटन में ये अब तक की सबसे बड़ी कटौती है। माना जा रहा है कि इस फैसले के बाद अगर ये कंपनियां सीएनजी की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं करती हैं तो इनके मुनाफे के ऊपर असर आ सकता है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि आवंटन की कमी के चलते ये कंपनियां सीएनजी की कीमतों में पाँच से छः रुपये प्रति किलो का इजाफा कर सकती हैं, क्योंकि साढ़े छः डॉलर प्रति एमबीटीयू वाली एपीएम गैस के आवंटन में कमी की भरपाई इन कंपनियों को 11 से 12 डॉलर वाली स्पॉट एलएनजी से करनी पड़ सकती है। 17 अक्टूबर को खबर आने के बाद IGL के शेयर में तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे पर और MGL के शेयर में करीब डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ सत्रह सौ तिरसठ रुपये पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। और 18 अक्टूबर को भी दोनों शेयरों में 10-10 परसेंट की बड़ी गिरावट के साथ, बड़े कट्स के साथ हमने क्लोजिंग बनती हुई देखी। अगली खबर, बैंकिंग रेगुलेटर RBI का चार नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों यानी NBFCs पर डंडा चला है। दरअसल RBI ने Asirvad micro finance, Arohan financial services, DMI finance और नवी फिनसर्व पर नए लोन सैंक्शन करने और डिसबर्स करने पर रोक लगा दी है। ये रोक 21 अक्टूबर यानी अगले सोमवार से लागू होगी। अपने कॉस्ट ऑफ फंड्स की तुलना में लोन पर अत्यधिक ब्याज वसूलने और फाइनेंशियल नियमों का अनुपालन न किए जाने के चलते ये फैसला लिया गया है। गौरतलब है कि लिस्टेड कंपनी Manappuram Finance की सब्सिडरी कंपनी Asirvad Micro Finance ने अक्टूबर 2023 में IPO के लिए आवेदन दाखिल किया था, जिसे 30 अप्रैल 2024 को मंजूरी भी मिल गई थी। इस हिसाब से कंपनी को 30 सितंबर तक अपना IPO लॉन्च करना था, जो कि नहीं हो पाया। RBI के फैसले के चलते माना जा रहा है कि अब Asirvad Micro Finance के IPO में और देरी हो सकती है, जिसमें Manappuram Finance की अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा हिस्सेदारी है। RBI के इस फैसले के चलते 18 अक्टूबर को Manappuram Finance का शेयर एक सौ पैंतालीस रुपये बयालीस पैसे तक लुढ़कने के बाद करीब तेरह परसेंट की गिरावट लेकर एक सौ चौवन रुपये तीस पैसे के स्तर पर जाकर बंद हुआ। तो कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें हमने आपके सामने रख दी हैं। अब बढ़ते हैं स्टार्टअप्स की खबरों की ओर, स्टार्टअप अपडेट में, और चलते हैं पहली खबर की तरफ। बीते रविवार को सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी यानी सीसीपीए ने कैब एग्रीगेटर ओला कैब्स को निर्देश दिया है कि वो ऑटो राइड ले रहे ग्राहकों को रिफंड लेने के लिए खुद की मर्जी का विकल्प चुनने का मौका दे। दरअसल सीसीपीए ने कहा कि ओला कैब्स को पैसे वापस पाने वाले ग्राहकों के लिए या तो बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर का विकल्प देना होगा या फिर कूपन से भुगतान का। इसके साथ साथ सेवाओं में पारदर्शिता बढ़ाने के लिए कंपनी के प्लेटफॉर्म पर बुक की गई ऑटो राइड्स के लिए बिल, रिसिट या इनवॉइस मुहैया कराने के लिए भी कंपनी को कहा गया है। तो आज के एपिसोड में बस इतना ही। खबरों के सिलसिले को यहीं पर विराम देते हैं, पर अगले शनिवार की शाम को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी समय नई खबरों के साथ। तब तक आप जुड़े रहिए Money9 के साथ। और हाँ, आपको हमारा इस हफ्ते का शो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। अगर आपको हमारा इस हफ्ते का शो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों, सहयोगियों और रिश्तेदारों को भी इस वीडियो का लिंक ज़रूर ज़रूर शेयर करें। नमस्कार, शुभ रात्रि।